हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे dhokla. तो dhokla बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 250 ग्राम बेसन। तो यहाँ पे एग्जैक्टली 400 एमएल पानी मैंने नाप के लिया है। ये आपको नॉर्मल पानी लेना है, गर्म पानी नहीं लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम लोग इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, आपको इसको अच्छे से मिक्स करना है। तो हम लोगों ने अभी पूरा पानी डाल दिया है, अच्छे से मिला लेंगे इसको। देखिए इस तरह से इसमें गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए बिल्कुल। अभी इसमें ये एक टीस्पून साइट्रिक एसिड, एक टेबलस्पून तेल और ये नमक और हल्दी हाफ टी स्पून। अभी आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैं यहाँ पे केक पैन यूज़ करूँगी dhokla बनाने के लिए। आपको लगे तो आप कोई दूसरा बर्तन भी यूज़ कर सकते हो। इसमें थोड़ा सा तेल डाल के ग्रीस कर लेंगे। तो पानी गर्म करने के लिए रख देना है और पानी के बीच में आप लोगों को कोई स्टैंड या कोई प्लेट कुछ भी आप रख सकते हो। इसके ऊपर हम लोगों को dhokla का पैन रखना है। और अभी हम लोग इसको फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी इसमें एक टीस्पून इनो डाल देना है और इनो डालने के बाद आपको इसको जल्दी जल्दी मिक्स करना है और तुरंत ही पैन में डाल देना है। जल्दी जल्दी ये आपको करना है। अब इसको आपको तुरंत पैन में डाल देना है, इसमें आपको टाइम नहीं लगाना है। और हम लोगों ने पानी गर्म करने के लिए ऑलरेडी रख दिया था, तो अभी उसमें जल्दी से रख देना है और जल्दी से इस पर इसको कवर कर लेना है, ढक्कन रख देना है। और अभी इसको मीडियम फ्लेम पे आपको 20 मिनट तक होने देना है। तो अभी 20 मिनट के बाद ढक्कन निकाल देंगे। तो देखिए dhokla अच्छे से बन गया है, अच्छे से फूल के भी आया है। तो अभी ये अच्छे से पूरा पका है कि नहीं ये हम लोग एक बार चेक कर लेंगे। तो देखिए इस तरह चाकू डाल के चेक कर लेंगे। देखिए चाकू पूरा क्लीन आ रहा है, मतलब ये पका है। तो अभी ये बन गया है। अभी इसको हम ठंडा होने देंगे, तब तक हम तड़का बना लेंगे। अभी तेल गरम कर लेंगे और तेल गरम होने के बाद इसमें ये राई डाल देंगे।
राई को अच्छे से तड़कने दीजिए। फिर इसमें ये हींग डाल देंगे, ये हरी मिर्च और ये करी पत्ता। अच्छे से होने दीजिए इसको तेल में। और इसमें अभी हम लोग ये पूरा एक कप पानी डाल देंगे। और अभी इसमें ये एक टेबलस्पून चीनी डाल देंगे। चीनी आपको लगे तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हो। अभी इसको चीनी जब तक घुल नहीं जाती तब तक इसको अच्छे से मिला लेंगे। चीनी अच्छे से घुलने के बाद आपको गैस बंद कर देना है।
तो अभी dhokla ठंडा हो गया है तो इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसको हम लोग स्क्वायर शेप में कट कर लेंगे।
अभी dhokla को कट करने के बाद इस पर हम लोग तड़का डाल देंगे। तो तड़का गर्म होना चाहिए। अगर ठंडा हो गया तो आप इसको फिर से गर्म कर लीजिए। और अभी हर एक पीस पे आपको अच्छे से ये तड़का डालना है। तो अभी हमारा dhokla बन के तैयार है। एक पीस मैं आपको निकाल के दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना स्पंजी बना है। आप ढोकले को नारियल की चटनी के साथ या पुदीने की चटनी के साथ सर्व कर सकते हो। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।